Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और हर एक पेज से इंपॉर्टेंट जो आर्टिकल्स होते हैं UPSC प्रीलिम्स और मेंस के लिए उसको डिटेल में डिस्कस करते हैं नोट्स के फॉर्म में। हमारे एनालिसिस का सबसे पहला सेक्शन रहता है कि ओवरऑल न्यूज़पेपर को हम चेकआउट कर लेते हैं। सबसे पहला है टोटल पॉजिटिविटी रेट घटा है, माइग्रेंट लेबर का इशू बहुत ज़्यादा देखने को मिला है। गुजरात में म्यूकोरमाइकोसिस के केस बढ़े हैं, एक तरह से हॉट स्पॉट बन चुका है। साइक्लोन यास आया है, इसकी प्रोनाउंसिएशन कैसे करते हैं, आईएमडी क्या होती है, सीवियर साइक्लोनिक कैटेगरी में इसको रखा जा सकता है, आईएमडी की कैटेगरी ये क्या है। आसाम ने काउ प्रोटेक्शन बिल इंट्रोड्यूस किया। आ, एक जो शुगर केन क्रॉप में जो फ्लक्चुएशन की वजह से पेस्ट आए, तो वेदर कितना ज़्यादा मैटर करता है, UPSC मेंस के बेसिस पर करेंगे। आईटी एक्ट 2000 को पढ़ेंगे हम कि किस तरह से क्या सरकार के पास पावर है, कौन-कौन सी पावर रहती है, कोई ऑफेंस करता है सोशल मीडिया में, एक्स पर्सन पोस्ट डालता है तो वो उससे कैसे डील होता है, राइट। ब्लैक फंगस को जानेंगे, म्यूकोरमाइकोसिस और ब्लैक फंगस सेम है, right. Air India data breach हुआ था और डोमिनोज इंडिया का भी डाटा ब्रीच हुआ था, उसको डार्क वेब में डाल दिया गया। एनआईए के बारे में जानेंगे, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप यानी कि उड़ीसा की ट्राइब्स है डोंगरिया और बोंडा, इन पे भी 75% जिस गांव में ये रहते थे वहां पर पॉजिटिविटी रेट बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, राइट। चाइना में फादर ऑफ हाइब्रिड राइस कहे जाने वाले व्यक्ति की डेथ हो गई है। किस तरह से इन्होंने जो इतना स्टारवेशन की वजह से लोग मर रहे थे 1930 के दौरान चाइना में, 1930s के दौरान, और क्या किया। ब्रिक्स के बारे में जानेंगे, वाइट फ्लाइज के बारे में जानेंगे डिटेल में। बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप सोशल मीडिया से कट भी हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा टेलीग्राम एप्लीकेशन ज़रूर ज्वाइन कर लें, और बहुत सारे चैनल आपको हेल्प करता है। उनमें से एक चैनल है at the rate P R publication, आपको सर्च करना है चैट्स में जाके, सिर्फ यही नाम सर्च करना, आपको ये चैनल मिल जाएगा। अब ना यहाँ पर होता क्या है, देखिए डेली के बेसिस पर एक नया इनिशिएटिव है हमारा करंट अफेयर का। डार्क वेब क्या होता है ये पूरा बताया गया है, उसकी पीडीएफ आपको फ्री में मिल रही है अगर आप पेड यूज़र नहीं भी हैं तो, राइट। ये गवर्नमेंट साइक्लोन यास में कुछ तीन दिन पहले करा चुका हूँ, पहले ही यहाँ पर करंट अफेयर की चीज़ें आ जाती हैं, तो यहाँ पर साइक्लोन यास भी है, ऑलरेडी बहुत सारे लोग इसको डाउनलोड कर चुके हैं। दूसरा प्रीलिम्स के फैक्ट तो सभी क्लियर होते हैं, दूसरा मेंस की आंसर राइटिंग भी आपको दी जाती है, हर Monday to Friday daily answer writing आपको यहाँ पर करवाई जाती है। तो इस चैनल को अगर आप ज्वाइन करते हो तो प्रीलिम्स और मेंस के बहुत सारे एक पर्टिकुलर राइट डायरेक्शन में आपको हेल्प मिल जाएगी। उसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं pr publication के साथ अपनी UPSC जर्नी को सक्सेस बनाना, तो हमारे yearly plan को ज्वाइन कर सकते हैं। पूरे एक साल तक The Hindu के notes, daily answer writing, Monday to Friday answer writing हम करते हैं। सिक्स टू ट्वेल्थ नोट्स आपको मिल जाते हैं, फोन गाइडेंस मिल जाती है yearly plan में।
अगर आप डेडिकेटेड एस्पिरेंट हैं तो एक कोर्स है, कॉम्बाइंड प्लान है, yearly plan, एनसीईआरटी आप रिवाइज कर रहे हैं, टेस्ट सीरीज आपके पास नहीं है तो टेस्ट सीरीज हमने बहुत ज़्यादा यूनिक बनाई है डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ। प्रीलिम्स का जो सेकंड पेपर होता है सी सेट, उसकी 16 वीडियोस प्लस पीडीएफ आपको मिलेगी। ये दोनों लाइफ टाइम आपको मिल जाएगा, ये पूरा एक साल, ये पूरा एक साथ कॉम्बाइन लेते हैं तो नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अवेल कर पाएंगे। लेना कैसी है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे, राइट। जहां पर सभी मटेरियल ये आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, ये ईमेल आईडी में मिल जाएगा, ये टेलीग्राम में मिल जाएंगी, राइट। नाउ सबसे पहले न्यूज़ आती है, ओवर टू लाख फ्रेश केसेज आए पिछले चौबीस घंटे में, बट एक अच्छी बात यह है कि टीपीआर डिक्लाइन हुआ है फोर्टीन पॉइंट टू परसेंट तक, ठीक है। कोरोना वायरस के केसेस का अपडेट मैं देते भी रहता हूँ, शॉर्ट्स आप देख सकते हैं। आ, इंडिया का एवरेज जो डेली टेस्ट पॉजिटिव रेट है, मतलब सौ अगर टेस्ट करते हैं डॉक्टर्स तो सौ में से कितने लोगों को टेस्ट पॉजिटिविटी आती है, उसका रेट पहले था twenty two point seven percent, but अब हो चुका है फोर्टीन पॉइंट टू परसेंट। मतलब सौ लोगों का टेस्ट कर रहे हैं तो सिर्फ चौदह लोग ऐसे आ रहे हैं जिनको कोरोना पॉजिटिव हैं, जो कि एक मैं कहूँगा बहुत अच्छा इंडिकेशन है। जो र्यूमर्स फैलाए जा रहे हैं वो उससे बचें और पर्टिकुलर जो ऑफिशियल गवर्नमेंट की वेबसाइट है उससे चेक करें कि अभी की कंडीशन कैसी हो रही है। हालांकि केसेस बढ़ रहे हैं, जो आपका केसेस डिक्लाइन हो रहे हैं, आपका जो अगर मैं बात करूं डेथ रेट सेम है, चार चार हज़ार डेथ डेली देखने को मिल रही है, राइट। चलिए सबसे दूसरी बात यह है कि कोरोना और लॉकडाउन के कुछ इम्पैक्ट हैं। पहले मैं आठ पॉइंट बताऊंगा, उनको नोट डाउन कर लो। माइग्रेंट पे, सेकंड सेक्स वर्कर्स और ट्रांसजेंडर पे, थर्ड हेल्थ में, फोर्थ एजुकेशन में, फिफ्थ डोमेस्टिक वायलेंस हुआ है विमेंस के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा इस लॉकडाउन में, फिफ्थ पॉइंट, ठीक है। एक दो तीन, और एक और चीज़ याद रखना, इसमें हम आंसर राइटिंग भी कर चुके हैं, ठीक है। तो सेक्स वर्कर और ट्रांसजेंडर ये फिफ्थ और सिक्स्थ, तो टोटल सात आठ पॉइंट मैंने बता दिए जो कि लॉकडाउन के नेगेटिव इंपैक्ट आपको देखने को मिल जाएंगे, राइट। तो ऐसा ही कुछ हुआ, आठ लाख माइग्रेंट वर्कर्स दिल्ली छोड़ के चले गए। स्टेट रन जो बसें चलती हैं, जैसे हरियाणा है, हरियाणा तो बगल पे ही है, ठीक है, गुजरात है, उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है। तो टोटल ऐसा देखने को मिला है कि इक्कीस हज़ार कुछ बसें चली थी, बस ट्रिप हुई थी और उसमें आठ लाख दिल्ली से माइग्रेंट चले गए। सोचो अपनी जॉब छोड़ के बीच में अपने गांव को चले गए। इसके लिए सरकार ने मनरेगा बढ़ा देनी चाहिए, जो सौ दिन का रोजगार है उसको दो सौ दिन करना चाहिए, एक सॉल्यूशन ये होता है। गुजरात एक हॉटस्पॉट बन चुका है, म्यूकोरमाइकोसिस के केसेस इतने लार्ज नंबर पे आ रहे हैं गुजरात पे, करीबन करीबन ढाई हज़ार केसेस रिपोर्ट किए। अब जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ ढाई हज़ार क्रॉस कर चुका है गुजरात म्यूकोरमाइकोसिस के केस में। नाउ ब्लैक फंगस या म्यूकोरमाइकोसिस, कोविड नाइन्टीन के जो पेशेंट रिकवर भी कर रहे हैं और पेशेंट हैं भी, उनमें ब्लैक फंगस की डिजीज़ देखने को मिल रही है। ये एक फंगल डिजीज़ है, इसको म्यूकोरमाइकोसिस भी कहते हैं। जनरली ये लंग्स, ब्रेन को इम्पैक्ट कर रहा है। दूसरा, जनरली ये हो कैसे रहा है, जो इन्वायरमेंट पैथोजेंस होते हैं उनके वजह से हो रहा है, राइट। कभी कभी जो ऐसे पेशेंट भी हैं जिनको डायबिटीज़ है तो उनका शुगर लेवल बहुत ज़्यादा कम या ज़्यादा होता है और वो इरेगुलर नंबर ऑफ डोजेज ले लेते हैं, इस बेसिस पर ब्लैक फंगस के केसेस और ज़्यादा बढ़ रहे हैं, ठीक है। नॉर्मल पर्सन को भी ये हो सकते हैं जो कोविड नाइन्टीन से रिकवर हो सक हो गया है, मतलब ठीक है, हो सकता है नहीं, हो चुका है, राइट। चलिए इसके सिम्टम्स क्या हैं? आइज़ और नोज़ के अराउंड रेडनेस, बहुत ज़्यादा fever, headache, coughing, shortness of breath, bloody vomit, अगर उल्टी हो रही है तो उस पर खून आ रहा है, राइट। ऑल्टर्ड मेंटल स्टेटस देखने को मिल रहा है। एंटी फंगल जो मेडिसिन है उससे ये सही हो जाता है। एम्फोटेरेसिन बी एक दवा है जिसकी अभी डोजेज शॉर्टेज हो रही है, बट इसी पे सोनिया गांधी ने भी कहा है कि इसकी शॉर्टेज को फुलफिल कीजिए, राइट। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ है यास, साइक्लोन यास के बारे में अगर जानेंगे तो इसको ऐसे मैं ओरली बता रहा हूँ, बट ये आपको वीडियो सेक्शन अलग से मिल जाएगा, ठीक है। उसकी पीडीएफ भी शेयर कर दी है तो pr publication चैनल से ले लेना, ठीक है, फ्री में। यास जो है वेरी सीवियर साइक्लोन स्टॉर्म में बदलने वाला है। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की आ, ये पूरी अभी आ, रिपोर्ट है। अब यहाँ पर क्या हुआ, देखो ये इंडिया है हमारा, ठीक है, मैं गलत बना दूंगा तो मुझे थोड़ा सा इसको अवॉइड करना, नहीं तो वैसे ड्राइंग तो बहुत अच्छी है मेरी, राइट। ये इंडिया हो गया, ये अंडमान एंड अंडमान सी हो गया, ये उड़ीसा हो गया, ये कुछ यहाँ पर ये उड़ीसा है, ये वेस्ट बंगाल है, ठीक है, इतना एरिया उड़ीसा और वेस्ट बंगाल का। लो प्रेशर यहाँ पर क्रिएट होने वाला है। आज है तेईस मई, तो यहाँ से शुरू होने वाला है साइक्लोन यस यास, ठीक है। अब यहाँ पर पहुँचते पहुँचते क्या होगा, अभी तो विंड स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर है, अब यहाँ पहुँचते पहुँचते ये जो है 160 150 किलोमीटर पर आवर की बहुत ज़्यादा स्पीड होगी विंड की, तो ये उड़ीसा और वेस्ट बंगाल को हिट करने वाला है। कौन सा है? साइक्लोन यास। नाम किसने दिया है? ओमान ने। कल कल भी हमने ये डिस्कस किया था, राइट। तो इसको थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। Cyclone Yaas, cyclone Yaas likely to 22 मई को आने वाला था नॉर्थ अंडमान सी में, हल, हल्का लो प्रेशर बन रहा था। फिर मूव करेगा नॉर्थ वेस्ट में, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा में 26 मई तक बहुत ज़्यादा डिवास्टेटिंग इसके इम्पैक्ट होने वाले हैं। और ये आईएमडी ने बताया है, ये नाम दिया है ओमान ने। वर्ड एक जो शब्द है यास, एक पर्शियन लैंग्वेज है जिसका अगर अंग्रेजी का मतलब जानोगे तो जैस्मिन इसका मतलब है अंग्रेजी में। और जनरली आईएमडी ने यही कहा है कि पहले तो ये 40 से 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड में अंडमान सी में देखने को मिला। अब यहाँ पर ये जैसे जैसे उड़ीसा और वेस्ट बंगाल पहुँचेगा सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म में बदल जाएगा। अब ये होता क्या है, आईएमडी ने हवा की स्पीड के बेसिस में कितनी तेज़ी से हवा चलेगी उसके लिए कैटेगराइज किया है। अभी देखिए, सिर्फ डिप्रेशन की बात करूं या डीप डिप्रेशन की बात करूं तो ये 50 से 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड होती है विंड की। बट अभी यहाँ पर हमने बोला है वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म और सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म। अब वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म होगा तो वो 118 से 221 के बीच में कितनी भी किलोमीटर पर आवर की स्पीड हो सकती है। अगर यास को कैटेगराइज किया गया है सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म में तो वो सिर्फ होगी 88 से 117 किलोमीटर के बीच में। तो वेरी सीवियर आ सकता है ऐसा आईएमडी बोल रही है। तो मैं कहूँगा कुछ 120 किलोमीटर पर आवर से 160 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड हो सकती है, right. Now IMD, Indian Meteorological Department, geography all over India में मेट्रोलॉजी, सिस्मोलॉजी और रिलेटेड सब्जेक्ट की जानकारी देता है। 1875 में बनी थी, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर आती है, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। सभी को एग्रीकल्चर, एविएशन, शिपिंग, इन सबको जानकारी चाहिए होती है। इन सबको जानकारी कौन देता है? आईएमडी। आप कहोगे क्या? मैं कहूँगा सिंचाई करनी है तो यार आईएमडी से जानकारी लेनी पड़ेगी, प्लेन चलाना है नहीं तो प्लेन बीच में टकरा जाएगा, जानकारी लेनी पड़ेगी, है ना। नाउ नेक्स्ट जो न्यूज़ है, आसाम ने इंट्रोड्यूस किया काउ प्रोटेक्शन बिल, ठीक है। चाय आ चुकी है हमारी, थोड़ा आज काढ़ा दिया नहीं है, आज चाय दी है, थोड़ा सा चाय पी लेते हैं, राइट। चाय पीते पीते आपको बताते हैं। आसाम ने इंट्रोड्यूस किया काउ प्रोटेक्शन बिल। अब बात यहाँ पर यह आती है कि फिफ्टींथ असेंबली होती है आसाम में, हमारे नए नए चीफ मिनिस्टर बने हैं हेमंत साहब, और उन्होंने कहा कि जो काव है लाइफ सस्टेनिंग मिल्क प्रोवाइड करता है और एक सेक्रेड एनिमल की तरह भी माना जाता है, पवित्र जिसे जानवर बोलते हैं, और उसी के लिए इनको काउ प्रोटेक्शन बिल लाना पड़ा, राइट। और दूसरा जीरो टॉलरेंस पॉलिसी हम इसमें अपनाएंगे, ऐसा ऐसा बोला जा रहा है, और कोई भी इसको एक्सपोर्ट करता है, ट्रांसपोर्ट करता है आउटसाइड द स्टेट, उसके अगेंस्ट सख्त कार्रवाई की जाएगी। दूसरा न्यूज़ है वेदर फ्लक्चुएशन में trigger pest attack on sugar cane crops in UP. अब मैं कहूँगा ना कि कभी-कभी होता है कि यार मेंस के लिए कैसे चीज़ें ये यूज़ करें। देखो मैं एक चीज़ बता देता हूँ, शुगर केन यानी कि गन्ना आप लोगों ने खाया होगा, तो एक्सेसिव मॉइस्चर एटमॉस्फेयर में होने की वजह से वेदर कंडीशन बिगड़ी। वेदर कंडीशन जब बिगड़ती है तो बहुत सारे जो पेस्ट होते हैं जैसे पायरिला, ग्रास होपर, ठीक है, ब्लैक बग, ये शुगर केन क्रॉप में उसको ख़त्म कर देते हैं और किसानों का नुकसान करते हैं। तो जब भी बात आती है ना क्लाइमेट चेंज की, तो क्लाइमेट चेंज से इनडायरेक्टली ये इम्पैक्ट होता है कि वेदर फ्लक्चुएट होता है, और वेदर फ्लक्चुएट होता है तो हमारी क्रॉप्स पूरी तरह नष्ट हो जाती हैं। तो सिंपल सी बात है, UPSC मेंस का ये न्यूज़ का एग्जाम्पल है, राइट। और दूसरे एक एग्जाम्पल ये भी है, ब्लैक बग किसका, किसके लिए है, कौन सा पेस्ट है, शुगर केन को ये क्या करता है, अटैक करता है। ये भी चीज़ याद रखना प्रीलिम्स के लिए। नाउ देखिए मैंने कहा था यास वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म में बन सकता है, यानी कि 118 किलोमीटर पर आवर से 221 किलोमीटर पर आवर की विंड स्पीड हो सकती है, ठीक है।
ना यहाँ पर अभी जो ये न्यूज़ डिस्कस कर रहा हूँ ना, ये सरकार ने पब्लिश किया ना ट्विटर ने, ना सरकार ने कुछ बोला ना ट्विटर ने कुछ बोला। यहाँ पर अपनी एक्सपर्टी जो बोलते हैं, एक्सपर्ट जनरली वो होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है, जो ऑलरेडी ये चीज़ें करते हुए आए हैं, ठीक है। तो एक्सपर्ट मैं उनको भी बोलता हूँ जनरली, जो होता है ना कि क्या कहते हैं, बीच बीच में कभी आपने देखा होगा आप गाड़ी चला रहे हैं और बीच में एक ऐसा जगह आ गया जहाँ पर आगे से भी एक गाड़ी फंस गई और पीछे से भी, तो एक दो बंदे रास्ते में चलने वाले ऐसे होते हैं कि वो बोलते हैं ड्राइवर से, ठीक है, कि ऐसे ऐसे डाल हाथ से इशारा करते हैं। मैं उनको भी एक्सपर्ट कहता हूँ, वो उनका अलग नज़रिया होता है देखने का, ठीक है। पर ड्राइवर उनको नहीं पता कि ड्राइवर अपने बेसिस पर काम करता है, चाहे वो कितने ही इंडिकेशन दे दे, हालांकि प्रेशर वो क्रिएट कर देते हैं। पर चलिए ये मजाक की बात है, थोड़ा सा मैंने सोचा सेशन को और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना दूं, क्योंकि बहुत बार क्या होता है लेक्चर लेक्चर लेक्चर, ये नोट्स वो नोट्स, ठीक है, बीच में चाहे कितना ही टॉपर हो यार, कितना ही UPSC एस्पिरेंट बंदा हो, बहुत ही तगड़ा हो, वो भी बोर हो जाता है, ठीक है। तो उसके लिए बीच बीच में थोड़ा सा कॉमेडी सीख रहा हूँ मैं, राइट। चलिए, गवर्नमेंट क्या होता है, can't seek removal of Twitter tag expert. अगर ये मोहित कुमार सुन रहे हैं तो वो कमेंट भी कर सकते हैं, क्योंकि मोहित कुमार को मैंने पढ़ाया भी है यहाँ पर। पहले मैं टीचर भी रहा हूँ बीर शिवा स्कूल में, तो जो रुद्रपुर वाला कमेंट था वो मोहित ने ही किया था, ठीक है। तो उनको पता है मेरे जोक कैसे रहते थे, ये लोग खाली भी हंसते थे क्लास में, है ना, कि मैं कुछ बोलूँगा और मैं इनको ज़बरदस्ती हंसा था कि हंसो। पहले मैं एक जोक मारता था और फिर खुद ही बोलता था कि इस पर हंसो, और जो नहीं हंसता था फिर उसको मारता था डस्टर से, ठीक है। चलिए ये अलग बात है। आ, बात करते हैं government can't seek removal of Twitter tag. Expert ने ये बोला government does not have the power to power under the Information Technology Act to direct Twitter to remove the manipulated media tag from certain tweets, right. अब यहाँ पर कभी कभी होता ना, ट्विटर में जब आप देखते हो, ट्विटर अगर आपने एप्लीकेशन कभी खोली होगी तो लेबल्स आपको देखने को मिलते हैं। कभी कभी क्या होता है कि आपको दिखेगा हाँ ये म्यूज़िक वाला लेबल है, आ, ये साइंस एंड टेक वाला है। जैसे आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट देख लो, वहाँ पर लिखा होगा संस्कृत की वीडियोस, आपकी साइंस की वीडियोस, केमिस्ट्री की वीडियो, मतलब कैटेगराइज किया है। तो यहाँ पर पूरे इसमें अभी एक्सपर्ट ये कहते हैं कि ये इंपॉर्टेंट नोट करना जरूरी है कि आईटी एक्ट में ये पावर दी गई है सरकार को कि वो ब्लॉक या रिमूव कर सकते हैं किसी कंटेंट को। बट एक्सपर्ट का ये मानना है कि देयर इज नो लॉ, कोई ऐसा कानून नहीं है या रेगुलेशन नहीं है जो एक्सप्लिसिटली मतलब पूरा एक्सक्लूसिव प्रोहिबिट करता है mandate marking, flagging and labelling of content by intermediaries, he noted. मतलब लेबलिंग का मतलब क्या होता है, आप कैटेगराइज नहीं कर सकते, इसका मतलब क्या है, सरकार यही चाहती है सरकार ट्विटर के टैग को रिमूव नहीं कर सकती। मतलब जो लेबल दिया जाता है ना कि ये साइंस एंड टेक का, जनरली हुआ क्या था, जो कोविड नाइन्टीन को बहुत ज़्यादा बड़ा चढ़ाकर बोला जा रहा था, बहुत सारे जो ट्वीट आ रहे थे उनके बेसिस पे, राइट। नाउ अब कर लेते हैं आईटी एक्ट, ये पढ़ा देता हूँ, उसके बेसिस पर पूरा आपको कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। याद रखें इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो कर लें हैं, at the rate, at the rate नहीं भी लगाएंगे चलेगा, pankaj bohra 534, ठीक है। आप यहाँ पर अपने पूरे डाउट पूछ सकते हैं। यहाँ पर मैं हमेशा डेली शाम को एक से दो घंटा इंस्टाग्राम में देखता हूँ कि किन किन बच्चों के मैसेज आए। बहुत सारे जो बच्चे होते हैं वो पूछते भी रहते हैं, तो मैं डायरेक्टली उनको वहाँ पर मैसेज कर देता हूँ। तो pankaj bohra 534 इस इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कर लीजिए और जो भी डाउट हैं, चाहे आप पेड यूज़र ना भी हैं तो आप भी अपना डाउट पूछ सकते हैं और आपके पर्टिकुलर डाउट में हम वीडियोस भी बनाएंगे, ठीक है। तो इंस्टाग्राम में यहाँ पर फॉलो कर लें। आईटी एक्ट 2000 ये क्या है? पार्लियामेंट ने वर्ष 2000 में एक कानून पास किया गया जिसमें बोला गया कि हम साइबर क्राइम से रिलेटेड, मतलब सोशल मीडिया में होती है ना इतनी ज़्यादा पोस्ट, किसी को बुली किया जाता है, ई कॉमर्स, तो आईटी एक्ट के बेसिस पे ये सब पूरा रेगुलेट किया जाता है। तो आईटी एक्ट लाया क्यों गया? साइबर क्राइम को कम करने के लिए, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट को जो फ्रॉड होते हैं उसको कम करने के लिए। साइबर आईटी एक्ट ही लीगल रिकॉग्निशन देता है डिजिटल सिग्नेचर्स को। कभी-कभी होता है ना, डिजिटल सिग्नेचर का मतलब क्या होता है, आपके जो अगर आप देखोगे कहीं पर आपके सर्टिफिकेट में, चाहे कास्ट सर्टिफिकेट है, कोई भी सर्टिफिकेट है, तो वहाँ पर अगर आप देखोगे तो वहाँ पर डिजिटली सिग्नेचर्ड बाय आता है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि उस पर्सन ने फिजिकली वो साइन नहीं किए हैं, बट डिजिटली साइन होके वो प्रिंट आउट निकाला है, राइट। तो आईटी एक्ट आने से बहुत सारे जो भी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड चीज़ें थी, जिसमें ऑनलाइन चीज़ें होती हैं, आईपीसी इंडियन पीनल कोड है, एविडेंस एक्ट है, कोई डिजिटल एविडेंस भी होते हैं, उन सबको में चेंज लाया गया ताकि आईटी एक्ट आ गया था, राइट। आप कहेंगे कि आईटी एक्ट से होता क्या है? रिसेंटली जो चाइनीज़ ऐप बैन की गई ना, टिकटॉक, पबजी, हालांकि पबजी अब आने वाला है, पर चाइनीज़ ऐप बैन करने के पीछे आईटी एक्ट ही होता है, ओके। अब नाउ आईटी एक्ट में दो चीज़ें होती हैं, एक होता है सेक्शन 66A और एक होता है सेक्शन 69A। मैं कहूँगा यहाँ ध्यान से सुनना, अगर कोई एक्स पर्सन फेसबुक में पोस्ट डालता है, ऑफेंसिव पोस्ट, सेक्सुअल असॉल्ट, बहुत सारी दूसरी चीज़ें हो सकती हैं, तो उसको सेक्शन 66A के अंदर सज़ा मिलेगी, तीन साल के उसको सज़ा हो सकती है। कितनी? तीन साल की सज़ा हो सकती है, ठीक है। बट एक और चीज़ यह है कि सेक्शन 66A को अमेंडमेंट किया गया था 2008 में, पार्लियामेंट में बिना डिबेट के साथ ये पास किया गया था, राइट। दूसरा सेक्शन 69A क्या है? मैं कहूँगा जो चाइनीज़ टिकटॉक ऐप बैन की थी ना, वो 69A के अंतर्गत ही की गई थी। तो किसी को इंटरनेट ब्लॉक करना हो, सरकार ये चाहती है कि जम्मू एंड कश्मीर में बहुत ज़्यादा वायलेंस है, इंटरनेट कट करना, ये पोस्ट डिलीट करना, ये 69A के अंतर्गत होता है। ऑफेंसिव पोस्ट करना, उसमें सजा देना, वो 66A के अंदर होता है, ठीक है।
यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सोनिया गांधी जी कह रही हैं ensure supply of black fungus medicine. Okay, now यहाँ पर एयर इंडिया डाटा ब्रीच में पोज लीगल रिस्क। यहाँ पर बात की जाती है एयर इंडिया का डाटा भी चुराया गया, जैसे कल डोमिनोज इंडिया का 18 करोड़ जो ऑर्डर थे उनके डाटा को चुराया गया, जिसमें उनके नाम, फ़ोन नंबर, जीपीएस कोऑर्डिनेट तक भी कॉम्प्रोमाइज़ कर लिए गए, जिसमें क्रेडिट कार्ड की हिस्ट्री। हालांकि एयर इंडिया के ऑफिशियल्स का कहना है कि क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड की हिस्ट्री हम सेव नहीं करते हैं, तो उसके साथ कोई छेड़खानी नहीं होगी। बट डोमिनोज इंडिया, जहां पर से आप पिज़्ज़ा ऑर्डर करते हो, सोचो उनके डाटा को डार्क वेब में डाल दिया गया है। ओके, देखिए बहुत सारे लोगों को नहीं पता, pr publication चैनल आपको सर्च करना है सबसे पहले, तो आप जैसे ही सर्च करोगे, ओके होम पेज नहीं वीडियो में देखिए, अगर बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर क्या पवनदीप राजन आपके ही डिस्ट्रिक्ट के हैं, मेरे फ्रेंड हैं वो, और हमारे चैनल के लिए देखिए जो UPSC रैप सॉन्ग है बहुत सारे लोगों को नहीं पता है। UPSC रैप सॉन्ग अगर आप सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा, मेरे द्वारा लिखा गया है ये, इनके द्वारा गाया गया है, तो इसको भी ज़रूर सुना है आप, ठीक है। अब वीडियो सेक्शन में आ जाओ। वीडियो सेक्शन में यहाँ पर देखोगे ना डार्क वेब डोमिनोज इंडिया, तो यहाँ पर पूरा बताया है डार्क वेब क्या होता है। ओके, तो इसको ज़रूर देख लेना कि ये चीज़ें क्या है। नाउ उसके बाद एनआईए ने चार्जशीट फाइल की है हिजब मिलिटेंट के बीच में, जो हिजबुल मुजाहिदीन है उनके अगेंस्ट। अब इनका कहना है कि अब यार हिजबुल मुजाहिदीन पाकिस्तान से फंडिंग आती है इनकी, और पाकिस्तान बेस्ड टेरर ग्रुप है, बट अभी ये क्या कर रहे हैं, चेनाब वैली में जितने भी इंसिडेंट हुए थे, ये माना जा रहा है कि जो भी टेररिस्ट इन्वॉल्व हैं हिजबुल मुजाहिदीन ने उनको ही फंडिंग की है। तो ऐसा एनआईए ने तीन हिजाब मिलिटेंट के, हिजबुल मिलिटेंट के अगेंस्ट जो है, सॉरी एनआईए ने चार्जशीट फाइल की है, ठीक है। एनआईए होता क्या है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, वर्ष है 2008। 2008 का मुंबई टेरर अटैक सबको याद होगा, उसमें इस सेंट्रल एजेंसी का बहुत बड़ा फेलियर देखने की बात की गई। आ, तो 2008 में ही एक एनआईए टीम बना दी गई थी, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। पार्लियामेंट में एक कानून पास हुआ, लोकसभा राज्यसभा, फिर राष्ट्रपति के पास साइन होके गए। तो एनआईए क्या करती है, एक सेंट्रल एजेंसी है जो इन्वेस्टिगेट करेगी, भारत की इंटीग्रिटी सॉवरेनिटी को हार्म पहुंचता है या वॉयलेट करता है तो एनआईए डील करती है। एटॉमिक और न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ देखती है, फेक करेंसीज है, बहुत सारी दूसरी चीज़ें हैं, इंटरनेशनल ट्रीटी को इम्प्लीमेंट करना हो। इसके हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में, ब्रांचेज हैदराबाद, गुवाहाटी, कोची, हर जगह आपको देखने को मिल जाएंगी। एनआईए 2019 में इसमें एक सुधार किया गया और और ज़्यादा पावर दे दी गई, जैसे ह्यूमन ट्रैफिकिंग होता है ना, बच्चों की खरीद फरोख्त होती है उसको रोकना, साइबर टेररिज्म, ऑफेंसिव सब्सटेंसेज आपके पास हैं तो उनको रोकना, राइट। तो ये सब चीज़ें होती हैं। एनआईए का एक स्पेशल कोर्ट भी होता है जो जज प्रिजाइड करते हैं, उनको सेंट्रल गवर्नमेंट ही अपॉइंट करती है in the recommendation of chief justice of high court. दूसरा, अगर याद रखना, स्पेशल कोर्ट का कोई भी जुरिस्डिक्शन होता है तो उसके बाद फाइनल डिसीजन, अगर कोई अपील करना चाहे तो फाइनल डिसीजन सेंट्रल गवर्नमेंट ही सुनाएगी। नाउ कल भी हमने ये डिस्कस किया था कि डोंगरिया डोंगरिया और बोंडा जो ट्राइब है उड़ीसा की, वो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप के अंदर आती है। इस पर UPSC ऑलरेडी क्वेश्चन बना चुका है। यहाँ पर अब एक्शन लेने की बात आ चुकी है, क्योंकि जिस गांव में भी ये रहते हैं 75 टू 80 परसेंट जो लोग हैं कोरोना पॉजिटिव हैं और बहुत बड़ी बात है। और पर्टिकुलर वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप को बचाना जो है इंडिया गवर्नमेंट की एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की सबसे बड़ी जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। ऐसा क्यों? देखिए, ऐसा इसलिए पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, अब ये देखिए टोटल पूरे भारत में ट्राइबल पॉपुलेशन 8.6 परसेंट है, उसमें भी बहुत सारे ट्राइबल लोग होते हैं, बट और ज़्यादा वल्नरेबल जिनको एक्चुअल ज़रूरत, नीड की ज़रूरत है, गवर्नमेंट की जो फंडिंग जाती है वो मोस्ट ऑफ ट्राइबल लोगों को चले जाती है, बट पीवीटीजीज को, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप को तो पता भी नहीं चलता कि कब गवर्नमेंट की फंडिंग आई, कौन सी स्कीम हमारे लिए आई, क्योंकि पर्टिकुलर वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप ऐसे ट्राइबल ग्रुप होते हैं जो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं, मतलब मॉडर्न वर्ल्ड से उनका कनेक्शन ही नहीं होता। जो सिर्फ ट्राइबल जनजाति होती है, वो बहुत सारे ट्राइबल जनजाति तो यार इलेक्शन में भी खड़ी उठती है, स्कूल टीचर भी होती है, बट ये ऐसे वल्नरेबल होते हैं ट्राइबल ग्रुप्स में ही जो मॉडर्न वर्ल्ड से बिल्कुल कनेक्ट नहीं है। ठीक है, कल भी मैंने एक एग्जांपल दिया था चेन्नई एक्सप्रेस का और बाहुबली का। बाहुबली में जो बोलता नहीं है, जिसकी लैंग्वेज ही नहीं है, मतलब ऐसे पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप को आप इस तरह से बता सकते हो कि उनकी कोई रिटर्न लैंग्वेज है ही नहीं, एब्सेंस ऑफ रिटर्न लैंग्वेज। सोचो, स्लोअर रेट ऑफ चेंज है, टेक्नोलॉजी के साथ कोई लेना देना नहीं है। बात आती है कि यार अब इन सबको किस तरह से यार, क्योंकि पूरे हमारे देश में ही रहते हैं पर्टिकुलर वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, अब इनको किस तरह से हम इनका वेलफेयर करें। बात आती है 1973 में धेबार कमीशन को अपॉइंट किया जाता है और बोला जाता है कि यार आप आइडेंटिफाई करो कितने ट्राइबल ग्रुप में भी वल्नरेबल हैं जिनको एक्चुअल में हमारी ज़रूरत है। तो उन्होंने कहा कि प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप, बात 2006 की आती है, फिर सरकार कहती है कि पीटीजी को हम पीवीटीजी बोलेंगे अब से, प्रिमिटिव नहीं पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप बोलेंगे। 1975 में भारत सरकार देखती है और 75 पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप को आइडेंटिफाई कर लेती है। तो ये नंबर याद रखना आप लोग भी, ठीक है। और सबसे ज़्यादा 75 पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप में भी उड़ीसा में ऐसे हैं जहाँ सबसे ज़्यादा पीवीटीजी पाए जाते हैं, ठीक है, हैं मतलब पाए जाते हैं, क्या है, हैं वो, ठीक है। तो इस स्कीम के अंदर बहुत सारे ग्रांट इन एड भी दी जाती है राज्य सरकारों को। इजराइल और हमास के बीच में ट्रूस हो चुका है, सीज फायर अब नहीं होगा, मतलब सीज फायर हो जाएगा कि यहाँ से और वहाँ से दोनों ही ने एग्री कर लिया कि हम ना ही आप पर रॉकेट बरसाएंगे ना आप भी ऑक्यूपाई करना, और इजिप्ट उसमें मेडिएटर बना था, राइट।
चाइना के फादर ऑफ हाइब्रिड राइस कहे जाने वाले उनकी डेथ हो गई है। इक्यानबे साल के थे और एग्रीकल्चरिस्ट थे, वर्ल्ड वाइड उनका बहुत ज़्यादा प्रसिद्धि थी। 2004 की बात है, उनको वर्ल्ड फूड प्राइज़ भी से भी सम्मानित किया गया था। मैं कहूँगा 2020 का वर्ल्ड फूड प्राइज़ किसको मिला था, ये मैं करा चुका हूँ, तो आपके लिए ये क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में बोलना। बात है 1960 की, मतलब नाइनटीन सिक्सटीज़ की, जब हाल ही में चाइना आज़ाद हुआ था और उस समय ये जो हमारे फादर ऑफ हाइब्रिड राइस थे वो 30 साल के थे और चाइना उसमें फेमिन से ये जूझ रहा था, स्टारवेशन था, चाइना के पास कुछ अनाज ज़्यादा था नहीं, जैसे भारत में भी था। ग्रीन रेवोल्यूशन आया, ठीक है, स्वामीनाथन जी के वजह से, तो वहाँ पर भी स्वामीनाथन को कंपेयर कर सकते हो आप युआन लॉन्गपिंग से, ठीक है। तो उन्होंने पूरा इतना रिवोल्यूशन ला दिया, हाइब्रिड जो एक्सपेरिमेंट करके हाइब्रिड राइस लाए, जिसकी वजह से यील्डिंग बहुत ज़्यादा बढ़ गई, ठीक है। मतलब आप एक बीज लगाते हो तो एक किलो तक चावल गेहूं बन जा, ये चावल बन जा रहा है, राइट। तो यही था पूरा हाइब्रिड। हालांकि ये चाइना के फादर ऑफ हाइब्रिड राइस हैं, हर जगह अलग अलग होते हैं, ठीक है। साइंस एंड टेक में अगर आप बात करोगे तो क्या साइंस एंड टेक की न्यूज़ इंपॉर्टेंट रहती हैं? जो भी कोविड से रिलेटेड है उनको बिल्कुल भी मत पढ़ो, जो रिसर्च बेस्ड रहता है, क्योंकि हजारों रिसर्च की जाती हैं डेली के बेसिस पर। तो जो हमारे काम का वो ये है ब्रिक्स एस्ट्रोनॉमी वर्किंग ग्रुप, मतलब आप सोच सकते हो कि टेलीस्कोप के फील्ड में यहाँ पर काम किया जा रहा है। एग्जिस्टिंग टेलीस्कोप को और ज़्यादा एडवांस बनाने की बात की गई है ब्रिक्स एस्ट्रोनॉमिकल वर्किंग ग्रुप ने, और इंडिया होस्ट करने वाला है seventh meeting BRICS astronomy working group की, और 19 में से 20 में के बीच में, राइट, ऑनलाइन मोड के बीच में हुई थी ये। और जहाँ पर उन्होंने सब लोगों ने बात की कि किस तरह से हम एक इंटेलिजेंट टेलीस्कोप और डेटा बनाएंगे, बिग डेटा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इस पर भी काम करेंगे। तो इस पूरे आर्टिकल से हमें एक ये पता चल गया कि एस्ट्रोनॉमी में काम कर रही है और ब्रिक्स नेशन क्या है, इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। हमारी दूसरी न्यूज़ है वाइट फ्लाइज। वाइट फ्लाइज ने अभी बहुत ज़्यादा इंडियन क्रॉप्स को ख़राब कर दिया गया है और बोला जा रहा है ये इन्वेजिव स्पीसीज़ हैं और कहीं ना कहीं कैरेबियन आइलैंड से लाई गई हैं या कैरेबियन आइलैंड की नेटिव है ये। और हालांकि ये डिफ़िकल्ट, ये जानना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है कि भारत में वो इंटर्ड कहाँ से हुई। आपको इन्वेजिव एलियन स्पीसीज़ के बारे में मैं हमेशा बताते हुए आया हूँ। यहाँ पर भी अगर वाइट फ्लाइज देखेंगे तो बहुत ज़्यादा इंसेक्टिसाइड से भी नहीं मरती, ठीक है।
बट कभी-कभी जो नेटिव वाइट फ्लाइज होती हैं वो अच्छी भी होती हैं इन्वायरमेंट फ्रेंडली, बट ये नेटिव नहीं है, ये इन्वेजिव स्पीसीज़ हैं, ठीक है। तो आई थिंक इन दोनों को मैं करवा देता हूँ ये क्या चीज़ें हैं। और कभी-कभी ये टूरिस्ट भी लाए हो सकते हैं, ऐसा भी बोला गया है, ओके। और ये ऑल ओवर इंडिया डिस्ट्रीब्यूट हो चुकी हैं एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर। बात आती है तमिलनाडु से 2016 में देखने को मिला, उसके बाद बहुत जगह ये डिस्ट्रीब्यूट हो गई थी। तो वाइट फ्लाइज के बारे में कर लेते हैं। टॉप टेन डिवास्टेटिंग पेस्ट है पूरे वर्ल्ड में, जो डैमेज करता है 2000 से ज़्यादा प्लांट स्पीसीज़ को, अलग-अलग प्लांट स्पीसीज़ को पूरी खा जाती हैं। जनरली ये कॉटन को खाती हैं, ठीक है। Two third of the cotton crop अगर डिस्ट्रॉय हुई है पंजाब में 2015 में, तो वो वाइट फ्लाइज की वजह से हुई है। इन्वेजिव स्पीसीज़ क्या होती हैं? फ्लड, लैंडस्लाइड केरला में आया था और बहुत सारी सेवरल एलियन इन्वेजिव स्पीसीज़ लाया था, ठीक है। इन्वेजिव एलियन स्पीसीज़ मतलब एक नेटिव स्पीसीज़ होती हैं जो वहीं की हैं, एक सेम स्पीसीज़ होगी पर कहीं दूसरी जगह से आई है, तो वो क्या करती है वहाँ के नेचुरल एक तो खाना खा जाती है, एक हमने ऐसा ही देखा था, और वहाँ के जो इनको भी मार देती है वो, राइट। तो फिजिकल रूट से आ सकती है, लैंडस्लाइड, ये सब चीज़ों से आ सकती है। इन्वेजिव स्पीसीज़ होती क्या है? किसी भी टाइप का ऑर्गेनिज्म हो सकता है, एक कोई एम्फीबियंस हो सकता है, प्लांट हो सकता है, इंसेक्ट, फिश, फंगस, कुछ भी हो सकती है। ये इन्वायरमेंट को हार्म करती है, इकोनॉमी को हार्म करती है। Invasive species alter the environment, they invade and difficult and expensive to control. मतलब ये इतनी ज़्यादा हार्श होती हैं कि वो जो नेटिव होती है ना उनको भी मार देती है और उनका खाना खुद खा के अपना। और इनका एक सबसे खास बात यह है कि रिप्रोड्यूस बहुत जल्दी हो जाती है। एग्जाम्पल के तरह कोले वेटलैंड, इसमें has been colonised by invasive plant, right. दूसरा क्या था ब्रिक्स के बारे में, ट्वेल्थ ब्रिक्स समिट हुई थी। आ, सबसे पहले ब्रिक्स समिट हुई थी 2009 रशिया में, और फोर्थ हुई थी 2012 में, ओके। और यहीं पर ब्रिक्स बैंक की बात, जब भी कोई कहेगा ब्रिक्स बैंक कब बना था, तो वो फोर्थ समिट 2012 में बना था। ब्रिक्स है क्या? ग्लोबल पॉपुलेशन की 25% ग्लोबल जीडीपी करता है, 40% की ग्लोबल पॉपुलेशन है। तो ये सभी ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका का ये ग्रुप है, ठीक है। और ब्रिक टर्म में दिया था, ब्रिक्स नहीं ब्रिक, ठीक है, क्योंकि पहले साउथ अफ्रीका 2010 में आया है, ठीक है। ब्रिक टर्म दिया जिम ओनील ने। UPSC प्रीलिम्स में यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ये किसने टर्म दिया करके, ठीक है। और पहली ब्रिक्स समिट 2009 में हुई थी, 2010 में साउथ अफ्रीका ने ज्वाइन किया था। बस इस इनका भी काम क्या है, न्यू डेवलपमेंट बैंक ब्रिक्स का बैंक हुआ 2012 की समिट में बना था न्यू दिल्ली में, इसका डिस्कशन हुआ था, ठीक है। और 2014 में फोर्टलेजा डिक्लेरेशन में एनडीबी को इस्टेब्लिश कर दिया गया था, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। तो कोई कहा फोर्टलेजा डिक्लेरेशन क्या है, तो आप कहोगे ब्रिक्स जहां पर एनडीबी बना था, ओके।
दूसरा ब्राजीलिया डिक्लेरेशन क्या है? डिक्लेरेशन में इलेवेंथ ब्रिक्स समिट में हुआ था कि UN charter purpose principle advocating multilateralism की बात की गई थी यहाँ पर कि सभी देश एक साथ मिलकर आगे आने चाहिए। तो कमेंट पढ़ लेते हैं। Yes right answer sir, what is the difference between IBC and asset reconstruction company? देखिए आईबीसी तो वो कोड है, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी क्या होती है मिस्टर तरुण? यही होती है एक तरह से एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी ही क्या करती है कि कितना एसेट है इन सबको मॉनिटर करती है, ठीक है सर। एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी भी तो रिजोल्यूशन वर्क परफॉर्म करती है, यस। तो इसमें वही चीज़ होता है, आईबीसी जो है ना, आईबीबी जो बोर्ड होता है वही ए आर सी को जो है क्रिएट करती है, राइट। और इसी के बेसिस पर और एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज क्या करती हैं, कभी-कभी जाती हैं, जैसे मैं भी अपनी एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी खोल सकता हूँ, मैं कहूँगा सर मैं वसूल कर सकता हूँ, तो वही होती है, वो आईबीसी के अंदर ही काम करती है, ठीक है। वही डायरेक्शन देते हैं कैसे काम करनी है। सर इनसाइट के मंथली अफेयर मैगजीन है या यार मैं कहूँगा कि विजन की आप पढ़ लो क्योंकि कम पेजेस भी हैं। इनसाइट यार कभी-कभी डेढ़ सौ एक सौ अस्सी पेजेस देता था फालतू में, ठीक है। सर आज की वीडियो में international day of biological diversity के बारे में नहीं बताया, ठीक है मिस्टर राज, इसके मैं एक स्पेसिफिक वीडियो बना दूंगा। सर यार साइक्लोन का, ठीक है। सर आर्टिकल और अमेंडमेंट में क्या डिफरेंस है सर? चलो पहले ये बताता हूँ। एक्ट और आर्टिकल, एक्ट और अमेंडमेंट में देखो आर्टिकल तो बहुत सिंपल है, कॉन्स्टिट्यूशन में जो लिखे रहते हैं एक तरह से आर्टिकल चैप्टर की तरह मान लो। आर्टिकल वन में क्या है कि कौन कौन सी स्टेट हैं, कितनी हमारी बाउंड्री है, ठीक है। जैसे आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ वो बताता है संविधान में जो चीज़ मेंशन है, और कुछ फंडामेंटल राइट वाले आर्टिकल होते हैं, कुछ डीपीएसपी होते हैं। एक्ट क्या होता है? एक्ट मतलब कानून। मैं कहूँगा जब लोकसभा राज्यसभा में फिर प्रेसिडेंट के पास साइन होकर कुछ कानून बन के आता है उसे एक्ट कहते हैं। अमेंडमेंट में वही जो एक्ट है उसमें सुधार किया गया तो उसे अमेंडमेंट कहेंगे। और सर प्रमोशन रिप्रेजेंटेटिव सिस्टम, यार ये मैंने बता चुका हूँ, ये आप लक्ष्मीकांत पॉलिटी के फ्री लेक्चर हैं, प्लेलिस्ट में जाके आप पूरा अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है। आई थिंक ये आपका है कुछ सिक्सटीन्थ या सेवनटीन्थ लेक्चर है। Sir how to cover Yojana Kurukshetra is also important और नॉट इंपॉर्टेंट है, बट पढ़ना कैसे है इसके लिए मैं एक स्पेसिफिक वीडियो बना दूंगा, पर आप सिर्फ द हिंदू प्लस विजन पढ़ो क्योंकि योजना कुरुक्षेत्र पीआईबी ये पॉइंट विजन कवर करता है। क्रिप्टो करेंसी में, क्रिप्टो करेंसी यार कल भी बताया था क्रांति सक्सेना, और बहुत सारे लोग क्रिप्टो करेंसी में बात करते हैं। ये क्रिप्टो करेंसी कुछ नहीं है, वर्चुअल करेंसी होती है जो सेंट्रल बैंक जो है सुपरवाइज नहीं करता, ये एक वर्चुअल करेंसी है। इसका पूरा मैं वीडियो बनाता हूँ, ठीक है, सात आठ मिनट की। सर UPSC का सिलेबस समझाना है कोई और वीडियो, ठीक है। Thank you the guide insight. Sir योजना में किस टाइप की न्यूज़ आता है? योजना में यार देखो, योजना में आता है अर्बन एरिया का, कुरुक्षेत्र होता है रूरल ग्रामीण विलेज के बारे में जितनी भी जानकारी होती है, योजना होती है अर्बन, गवर्नमेंट डाटा है ये पूरा। सर दिल्ली सीएम सर दिल्ली सीएम सेंटर से बाकी कंपनीज़ को भी वैक्सीन बनाने के लिए ब्लूप्रिंट देने के लिए कह रहे हैं, तो उस पर सेंटर गवर्नमेंट रिप्लाई करती है कि ऐसे किसी को भी ब्लूप्रिंट नहीं दिया जा सकता। तो सर जब international level of TRIPS waiver की बात की जा रही है तो ये, तो क्या ये इनसाइड द नेशन एक कंपनी दूसरी कंपनी को वैक्सीन बनाने के लिए अलाउ नहीं कर सकती, वो भी तब जब इसकी इतनी नीड है? यस, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आपको पता होगा रेनू नौटियाल जी, पेटेंट राइट 1970 है, बट वो सेंट्रल गवर्नमेंट को ही एम्पावर करती है, जहाँ पर कंपलसरी लाइसेंस की बात की जाती है कि सरकार बिना जिसने बनाई है उसकी बिना परमिशन से भी बना सकती है। पेटेंट राइट 1970 ऐसा कानून है भारत में, ठीक है। पर वही है यार, दिल्ली सीएम कुछ बोलेंगे, वो कुछ अच्छा करने का ट्राई करेंगे, वो आम आदमी पार्टी है, सेंटर में बीजेपी के पार्टी है। पॉलिटिक्स तो आपको पता ही है ये क्या बकैती चलती रहती है, इसमें सभी को मालूम है ये क्यों ये चीज़ें की जा रही हैं। बट केंद्र सरकार कहेगी अपने इलेक्शन के लिए कि हाँ पेटेंट राइट का हम यूज़ कर सकते हैं बिना कॉन्सेंट की भी। सरकार के पास तो ऐसा कानून है कि बिना उसकी परमिशन से भी बना सकती है दवा। सोचो। Sir what's your profession, are you a teacher? यार मुझे पढ़ाना बहुत अच्छा लगता है बस। Yaas cyclone named by Oman. Sir और सर एग्रीकल्चर कहाँ से करूँ? Cover for pre and mains GS paper. Kranti Saxena मेरी बुक है एक, अगर आप देखोगे अमेजॉन किंडल में जनरल स्टडीज़, आप agriculture book by pankaj bohra आप टाइप करोगे किंडल में, मेरी बुक मिल जाएगी, ठीक है, मैंने ही लिखी है वो। सर साइंस एंड टेक्नोलॉजी की नेक्स्ट वीडियो कब आएगी? प्रियंका पाल, आज मैं इसको रिलीज करूंगा। सर पीआईपी का एनालिसिस भी कीजिए। अनिकेत विजन आईएएस में यार कवर होता है तो एक्स्ट्रा एफर्ट मत डालो। सर सीएसएफ देखो, एक तो मैं कमेंट उसी समय पढ़ता हूँ तो ट्राई ये करना कि यार आ, जो पूरी आप आ, वो फुल फॉर्म लिख दिया करो, बट फिर भी मैं जहाँ तक समझ पा रहा हूँ सर सी एस एफ economics में आ, मुझे लगता है कंजर्वेटिव स्ट्रेटजी फंड होता है, जहाँ पर वही है यार कि आप ये सोचते हो कि आप ग्रोथ पे ज़्यादा फोकस नहीं करते हो इन्वेस्टमेंट में, मतलब जैसे सेविंग अकाउंट होता होता ना, आप पोस्ट ऑफिस पे जाते हो कहते हो एफडी खोलनी है मुझे, आरडी खोलनी है, तो वही होता है सीएसएफ, जहाँ पर अपने पैसे को आप कंजर्व करना चाहते हो लॉन्ग टर्म के लिए। सर इंसॉल्वेंसी केस में लीगल एक्शन नहीं होगा क्या? लीगल एक्शन, बैंकरप्सी एक लीगल एक्शन ही होता है जिसमें उसके पूरे प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया जाता है। सर बाइकैमरल को डिसॉल्व क्यों कर सकते हैं मिस प्रिया? क्योंकि यार कभी-कभी होता है कि उनका काम नहीं होता, खाली वो खर्चा बढ़ा रहे होते हैं, तो इसलिए बाइकैमरलिज्म को डिसॉल्व कर सकते हैं। सर आपका टेलीग्राम डायरेक्ट सर्च करो योगिता, आपको मिल जाएगा। How to prepare IR, Pavneet Singh, mister Pavneet Singh Vajiram की फैकल्टी हैं, उनकी बुक आती है, उसको पढ़ लीजिए। Thank you Vijay Bankar ji. Vinay sir Haridwar कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? मिस्टर विनय, हरिद्वार एक खुद एक डिस्ट्रिक्ट है, चंपावत एक अलग डिस्ट्रिक्ट है, हरिद्वार एक अलग डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। हरिद्वार में वही ये ज़िला है जहाँ पर गंगा नदी ऐसे प्रवेश करती है और कुंभ मेला यहीं पर होता है, ठीक है। गुड मॉर्निंग याशनंद, थैंक यू। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।